नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 4 April 2019 के इंपॉर्टेंट Current Affairs. और साथ में आप सबको पता है कि जो इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं एग्जाम पर्पज से के लिए, वो मैं आपको साथ में बताती ही रहती हूँ। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से। एंड अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए चैनल को, साथ में बेल बटन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते ही रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करेंगे आज के हमारे important current affairs first question से। और TELEGRAM GROUP को ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको कुछ भी हेल्प चाहिए होती है स्टडी के रिगार्डिंग, आप इंस्टाग्राम पे मुझे इंडिविजुअली मैसेज कर सकते हैं, तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, World Autism Awareness Day has been celebrated, यानी कि विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो कब मनाया गया है? 2 April को। इससे पहले मैंने आपको 1 April को बताया था उत्कल दिवस मनाया गया है, और 2 April को अब मनाया गया है ऑटिज्म अवेयरनेस डे, यानी कि विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस। तो दोनों डे आपको पहले तो रट लेने हैं। और वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे इसकी शुरुआत हुई थी 2007 में, याद रखिएगा 2007 में इसकी शुरुआत हुई थी संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूनाइटेड नेशन की महासभा में, ठीक है, 2 April 2007 को रट लेना है आपको यहीं से। 2 April 2007 को इसकी शुरुआत हुई थी यूनाइटेड नेशन महासभा में, और तब से ये कंटिन्यूसली मनाया जा रहा है। ऑटिज्म जो है ये मस्तिष्क के विकास में बाधा डालने वाला एक विकार होता है, आपको रट लेना ही होता क्या है, ठीक है। तो मैं फिर से रिपीट करूंगी, ऑटिज्म होता है मस्तिष्क के विकास में बाधा डालने वाला एक विकार होता है, ठीक है। और ये मनाया क्यों जाता है ये भी इंपॉर्टेंट है। दरअसल आत्म केंद्रित यानी कि सेल्फिश फ्रिक जो लोग होते हैं उनकी लाइफ की गुणवत्ता यानी कि क्वालिटी में सुधार लाने के लिए यानी इम्प्रूवमेंट के लिए मनाया जाता है हर साल 2 April को। और मैंने आपको हमेशा बताया है किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, किसी भी इंपॉर्टेंट डे की हम बात कर रहे हैं, उसके लिए थीम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। सो इस बार की विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस की यानी ऑटिज्म अवेयरनेस डे की थीम क्या रखी गई है? असिस्टिव टेक्नोलॉजीज एक्टिव पार्टिसिपेशन। फिर से रिपीट करूंगी इसकी theme, assistive technologies active participation, आपको रट लेना है। नेक्स्ट देखिए, which company has become India's first mutual fund company to launch voice based transactions, यानी कि कौन सी कंपनी वॉइस बेस्ड ट्रांजैक्शन शुरू करने वाली इंडिया की यानी भारत की पहली म्यूचुअल फंड कंपनी बन चुकी है। तो कौन सी कंपनी बनी है? रिलायंस। देखिए आपको ऑप्शन सी है ये, ठीक है, जैसे मैंने आपको रिलायंस दे रखा है, आपको ऑप्शन में रिलायंस म्यूचुअल फंड लिखा हो सकता है क्योंकि म्यूचुअल फंड कंपनी ही है, ठीक है। आपको आर एन ए एम लिखा हो सकता है, ठीक है, आर एन ए एम यानी कि Reliance Nippon Life Asset Management. फिर से रिपीट करूंगी, Reliance Nippon Life Asset Management आपको रट लेना है, ठीक है। और ये पहली म्यूचुअल फंड कंपनी बन चुकी है इंडिया में, ठीक है, जो कि अपनी वॉइस से ट्रांजैक्शन मतलब इसमें कर पाएंगे। बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है जो ये लॉन्च करने जा रहा है और आपको रट लेना है क्योंकि इसके बाद जो भी कंपनी आएगी जो वॉइस बेस्ड ट्रांजैक्शन के लिए होगी, ठीक है, वो सेकंड नंबर पर आएगी। ये पहली बन चुकी है रिलायंस म्यूचुअल फंड। सो आपको रट लेना है जिसमें कि वॉइस से ट्रांजैक्शन कर पाएंगे, यानी मतलब अपनी आवाज़ से ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। नेक्स्ट है who won the lifetime achievement award. अभी अभी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला है? तो आपको देखिए क्वेश्चन में ये भी लिखा हो सकता है कौन सी विमेन को मिला है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ठीक है। तो किसको मिला है? अनु आगा को, यानी इसका ऑप्शन थर्ड बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। अनु आगा है जिनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। इसी के साथ ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, यानी कि किरण मजूमदार, इनको मिला है business women of the year का अवार्ड, ठीक है। आपको रट लेना है, तीनों में से एक ना एक क्वेश्चन देखिए एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है अनु आगा, ठीक है। किरण मजूमदार को मिला है business women of the year का, और इंदिरा नूई को मिला है global Indian women of the year का अवार्ड, ठीक है। और ये पेप्सिको में पहले सीईओ थी, कौन? इंदिरा नूई, आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, Rajan Anandan resigned from the head of which company, यानी कि राजन आनंदन ने अभी रिजाइन कर दिया है, ठीक है। कौन सी कंपनी के प्रमुख पद से इस्तीफा दिया है इन्होंने, कौन सी कंपनी के हेड के पद से इन्होंने इस्तीफा दिया है, तो कौन सी कंपनी के? गूगल इंडिया, यानी इसका ऑप्शन फोर बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, J Mahendran died recently, who was he, यानी कि जे महेंद्रन जी का अभी निधन हो गया है, तो वो कौन थे? तो वो कौन थे? डायरेक्टर थे, ठीक है, डायरेक्टर थे यानी कि निर्देशक थे। और कौन सी लैंग्वेज के फिल्म मेकर थे ये भी आपको याद रखना है, किसके थे? तमिल के। और अभी इनकी एज क्या थी? 79 ईयर्स, ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, which car company has announced the launch of blue green connectivity, यानी कि किस कार कंपनी ने भारत में यानी इंडिया में ब्लू ग्रीन कनेक्टिविटी लॉन्च करने की घोषणा की है, तो किसने घोषणा की है? हुंडई ने, यानी इसका ऑप्शन सेकंड बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। और ये एक बिल्कुल ही न्यू टेक्नोलॉजी है इंडिया की अगर हम बात करें, ठीक है, जिसमें हुंडई ने इंडिया में ब्लू लिंक कनेक्टिविटी लॉन्च करने की अनाउंसमेंट कर दी है, घोषणा कर दी है। बहुत ही बढ़िया टेक्नोलॉजी है ये। इससे क्या होगा, मोबाइल से आप अपनी कार को ऑपरेट कर सकते हैं। सपोज that आप किसी मॉल में जा रहे हैं शॉपिंग के लिए, आपकी कार पार्किंग में खड़ी हुई है, ठीक है, आप वापस आओगे, चाहे आप एक घंटे के बाद आओ, पंद्रह मिनट के बाद आओ, आपकी कार बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, ठीक है। इससे क्या है, आप अपनी गाड़ी से में बैठने से पहले ही, ठीक है, अपनी कार को ऑपरेट कर सकते हैं, मतलब उसको कूल कर सकते हैं अपनी कार को, ठीक है। बहुत ही बढ़िया सिस्टम है ये वाला, ठीक है। सो आपको याद रखना है ये कौन सी कंपनी ने घोषणा की है, ब्लू लिंक कनेक्टिविटी लॉन्च करने की घोषणा की है ह्यूंडई कंपनी ने। सो आपको रट लेना है, ठीक है। अगर हम सिंपल लैंग्वेज में कहें कि आप अपनी कार के आसपास ना होते हुए भी कार की जो इंटरनल फंक्शंस है, ठीक है, उसको ऑपरेट कर सकते हैं पूरी तरह से। सो बहुत ही बढ़िया सिस्टम है, आपको याद रखना है।
नेक्स्ट देखिए, where did Yonex Sunrise India Open 2019 and, यानी कि योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन 2019 का समापन कहाँ पे हुआ है या कहाँ पे उसकी एंडिंग हुई है या समाप्त हुआ है, तो कहाँ पे हुआ है? न्यू दिल्ली में, यानी इसका ऑप्शन थर्ड बिल्कुल सही आंसर है। आपको याद कर लेने होते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, बिकॉज इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं एग्जाम्स में, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, which country has won the ICC यानी कि international cricket council championship title, यानी किस कंट्री ने या किस देश ने इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल टेस्ट में टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब जीता है, तो किसने जीता है? इंडिया ने। आपको याद कर लेना है, ठीक है, इंडिया ने जीता है और थर्ड, थर्ड टाइम ये जीता है, आपको याद कर लेना है यहीं से, ठीक है। और इसमें मिलता क्या है ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें मिलते हैं एक मिलियन डॉलर, ठीक है, याद कर लीजिएगा, एक मिलियन डॉलर इसमें मिलते हैं। और इंडिया ने थर्ड टाइम ये जीता है और सेकंड नंबर पे आया है न्यूजीलैंड, थर्ड पे आया है दक्षिण अफ्रीका, ठीक है, आपको याद कर लेना है। आईसीसी की फुल फॉर्म मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दी है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1909 में, यानी 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है इसका दुबई में। और इनके नए सीईओ नियुक्त किए गए हैं मनु साहनी जी, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये सारी बातें आपको याद कर लेनी है। और चेयरपर्सन कौन है? शशांक मनोहर जी। नेक्स्ट है, how many medals have India won in the twelfth Asian air gun championship, यानी कि बारहवीं एशियन एयर गन चैंपियनशिप में भारत ने यानी इंडिया ने कितने पदक जीते हैं? तो कितने जीते हैं? 25। आपको याद कर लेने हैं इस तरह के क्वेश्चन, बिकॉज मैंने आपको हमेशा बताया है आपको किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करो, गेम से रिलेटेड क्वेश्चन आपको आएंगे आएंगे, ठीक है, आपको रटने हैं ऐसे ऐसे क्वेश्चन। और इसमें 25 पदक जीते हैं जिसमें 4 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, याद कर लेना, 5 सिल्वर जीते हैं, ठीक है, और 16 जीते हैं गोल्ड। सो ये 25 हो जाते हैं, ठीक है। और ये हुई कहाँ पे है एशियन एयर गन चैंपियनशिप? ये ताइवान में हुई है, आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट देखिए, how many countries celebrated the earth hour 2019, यानी कि अर्थ आवर 2019 कितने देशों ने मनाया है, ठीक है। और ये वर्ल्ड में है, दुनिया भर में, दुनिया भर की हम बात कर रहे हैं। वर्ल्ड में आपको ऑप्शन में, आपको क्वेश्चन में लिखा हो सकता है कि दुनिया भर में कितने देशों ने मनाया है, तो कितने देशों ने मनाया है? 188, यानी ऑप्शन सेकंड इसका सही आंसर है, ठीक है। 188 कंट्रीज ने मनाया है क्या? अर्थ आवर 2019, ठीक है। इसमें क्या होता है कि रात के टाइम, ठीक है, 8:30 बजे से लेकर 9:30 बजे तक, ठीक है, लाइट्स को कम्प्लीटली ऑफ कर दिया जाता है, मतलब पूरी तरह से बंद कर दिया जाता है उनको। और ये नेचर यानी कि प्रकृति के बारे में जागरूकता यानी अवेयरनेस फैलाने के लिए मनाया जाता है। और ये थर्टीन्थ नंबर का था, ये भी आपको याद रख लेना है, ठीक है, बिकॉज क्वेश्चन कई बार घुमा के जाता है, आपको पूछा जा सकता है कि थर्टीन्थ नंबर का अर्थ आवर 2019 कितने देशों ने मनाया है, तो कितने देशों ने मनाया है? 188, आपको याद कर लेना है। और इसकी थीम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सो नोट कर लीजिएगा, hash connect न्यूमेरिकल टू अर्थ, ठीक है, कनेक्ट टू अर्थ यानी हैशटैग कनेक्ट टू अर्थ इसकी थीम रखी गई है। नेक्स्ट देखिए, who took over as the chief executive of Royal Enfield, यानी रॉयल एनफील्ड के मुख्य कार्यकारी के रूप में किसने पदभार संभाला है या किसने कार्यभार संभाला है? तो किसने संभाला है? विनोद दसारी जी ने, यानी कि इसका ऑप्शन थर्ड बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, रॉयल एनफील्ड के मुख्य कार्यकारी के रूप में यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव के रूप में विनोद दसारी है जिन्होंने पदभार यानी कि कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट देखिए, who won the Bahrain Grand Prix 2019, यानी कि बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2019 किसने जीता है? सो किसने जीता है? लुइस हैमिल्टन ने, यानी कि इसका ऑप्शन वन बिल्कुल सही आंसर है। मर्सिडीज का नाम तो सबने सुना होगा, ठीक है, मर्सिडीज कंपनी के ये ड्राइवर है एक, यानी कि क्या नाम है इनका? लुइस हैमिल्टन। सो आपको याद कर लेना है यहीं से, इन्होंने जीता है 2019 का यानी कि बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2019, ठीक है, याद कर लेना यहीं से। और इसके अलावा Punjab GK, Haryana GK, India GK, agriculture, computer, कोई भी आप बेस्ट बुक्स ढूंढ रहे हैं पीडीएफ के तौर पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज हमने 4 अप्रैल 2019 के इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस किए हैं। मिलेंगे जल्दी से जल्दी नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.